हेलो फ्रेंड्स, मैं एकता आपका अपने चैनल पे स्वागत करती हूँ। आज मैं बहुत ही टेस्टी, बहुत ही लाजवाब, बस दो ही चीज़ों से मुँह में घुल जाने वाली रवा की मिठाई की रेसिपी लेके आई हूँ। ये बहुत ही टेस्टी होती है और बहुत ही इजी है, आप आसानी से इसे घर पे बना सकते हैं। तो चलिए बनाते हैं टेस्टी रवा की मिठाई।
तो यहाँ पर देखिए मैंने सूजी लिया है। सूजी के बहुत ही अच्छे से मैंने मिक्सर के जार में मतलब एकदम पाउडर बना दिया है। तो यहाँ पर देखिए मैंने पाँच बड़े चम्मच घी लिया है और घी की क्वांटिटी आपको ज़्यादा लेनी है इस मिठाई में। और ये जो आपने सूजी को बहुत ही अच्छे से इसका पाउडर बनाया है, उसको आपको भुनना है। तो बहुत ही टेस्टी मिठाई होती है सूजी की, तो आप ज़रूर इस तरह से ट्राई करिएगा। और बहुत ही कम सामानों में सिर्फ दो चीज़ों से ये बन जाती है। तो देखिए इस तरह से हमको बहुत अच्छे से इसको सेकना है। इस मिठाई को बनाते समय एक चीज़ का ध्यान रखना है कि जो सूजी है, जब आप इसको मिक्सर के जार में आप इसको जब पाउडर बनाते हैं तो उसको बहुत ही एकदम पतले वाले जो छन्नी होता है उससे आपको छानना होता है, तभी ये जो मिठाई है बहुत ही टेस्टी बनती है। ना मावा पड़ता है ना खोया पड़ता है, फिर भी ये मिठाई बहुत ही टेस्टी और बहुत ही डिलीशियस बनती है। तो यहाँ पर देखिए हम कढ़ाई में इसको भून रहे हैं, गैस का फ्लेम एकदम मीडियम रखें हैं। और इधर देखिए हम इसका सीरा बनाते हैं। सीरा के लिए मैंने एक कटोरी चीनी लिया है और एक कटोरी हम इसमें दूध लेंगे और इसका हम चाशनी बनाएंगे। इसमें हम कोई तार की चाशनी नहीं बनाएंगे, सिंपल चाशनी बनाएंगे। तो ये देखिए, ये इधर देखिए ये भुन रहा है। अब इसमें से सूजी में से बहुत ही अच्छी अच्छी हल्की सी महक आ रही है। तो ये देखिए इसको हमको बहुत ही अच्छे से भुनना है, लेकिन इतना भी नहीं भुनना है कि इसका जो कलर है चेंज हो जाए। तो ये देखिए ये बहुत ही अच्छे से सीरा पक चुका है। अब यहीं पर हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे, ज़्यादा अब हमको सीरे को नहीं पकाना है। तो देखिए अब ये हमको तार वाला चाशनी नहीं बनाना है, अभी एकदम परफेक्ट ये पक चुका है। तो क्योंकि सूजी भी सीरे को सोखता है तो इसलिए हम इसको बहुत ही पतला तार नहीं बनाएंगे। तो यहाँ पर देखिए अब ये चाशनी बन के तैयार है, हम गैस का फ्लेम अब बंद कर देंगे। तो देखिए अब मैं गैस का फ्लेम इसको बंद कर दे रही हूँ। और इधर देखिए ये सूजी में से बहुत ही अच्छी सी महक आ रही है। एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है, जब भी आप सूजी बनाइए या कोई भी इस तरह की मिठाई बनाइए तो कढ़ाई जो है मोटे तले की होनी चाहिए। तो जब मोटे तले की लेंगे तो ये जो नीचे से आपका जो सूजी है एकदम कलर चेंज नहीं होगा और बहुत ही अच्छे से भुन भी जाएगा। आप कोई भी मिठाई बनाइए तो आप ये चीज़ ध्यान रखिए, चाहे बेसन हो चाहे आटा हो, तो आप मोटे तले का कढ़ाई लेंगे तो ये बहुत ही अच्छे से सब भुनता है। तो देखिए अभी हमको टोटल भूनते समय पाँच मिनट हो चुके हैं, लेकिन अभी हमको और भुनना है। तो ये देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ कि सीरा भी ठंडा हो रहा है और अब इसमें से भुन बहुत ही अच्छी सी महक आ रही है। आठ से नौ मिनट हो चुका है और अब हम इसमें जो सीरा है उसको डालेंगे।
तो यहाँ पर देखिए मैंने बताया था कि मैं सीरे में कोई भी मतलब तार नहीं बनाई, इसकी चाशनी बनी है। अब आपको यहाँ पर फटाफट आपको इसको अच्छे से मिलाना है। और देखिए इस सूजी बहुत ही अच्छे से सारे चीनी की चाशनी को सोख लेता है। तो ये देखिए फटाफट आपको मिलाना है और अब देखिए आपको तुरंत ही एकदम गर्मा गर्म ही आपको ये इसको प्लेट में इसको मतलब सेट करने के लिए रख देना है। तो ये देखिए अभी एकदम कढ़ाई में से पूरा घी निकलने लगा है, यानी कि परफेक्ट ये चाशनी भी मिल चुकी है। अब हम इसको एक प्लेट में डाल के सेट करेंगे। तो ये देखिए मैं इस तरह से प्लेट में डाल रही हूँ। तो यहाँ पर ये देखिए इस तरह से आप फटाफट गरम गरम में ही फटाफट सेट कर दीजिए। तो ये देखिए मैं फटाफट इसको डाल रही हूँ। बहुत ही टेस्टी मिठाई होती है, ना खोआ ना मावा ना मिल्क पाउडर। तो देखिए फटाफट हम इसको एक थाली में ऐसे स्पैचुला की सहायता से अब सेट कर देंगे। तो ये देखिए इस तरह से हम इसको सेट कर रहे हैं। तो ये एकदम सेट हो गया और अब गरम गरम में ही आप इसमें चाकू की सहायता से कट लगा दीजिए। तो ये देखिए मैं फटाफट इसका जिस भी शेप में आपको मिठाई रखनी है उस शेप में आप इस तरह से कट कर लीजिए। तो देखिए बहुत ही टेस्टी, बहुत ही डिलीशियस ये मिठाई बनती है। तो यहाँ पर।
देखिए मैंने मिठाई को कट कर लिया है, ऊपर से मैंने ड्राई फ्रूट लगा दिया है। ये बहुत ही टेस्टी और बहुत ही लाजवाब है। बहुत ही कम सामानों से ये रवा की मिठाई बनती है, तो आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा। I hope कि आपको ये मेरी रवा की मिठाई की रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you.